भिंडी की सब्जी अक्सर सभी को पसंद आती है, पर जिसे पसंद ना हो ना उसे भी ये सब्जी खिला दोगे तो उसे भी बेहद पसंद आएगी। कभी लंच पार्टी हो या फिर डिनर पार्टी हो, उसके लिए भी आप घर पर इसे बना सकते हो और एकदम डिफरेंट लगेगी। तो एकदम बेस्ट और इजी रेसिपी के लिए वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा।
नमस्ते दोस्तों।
मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। पहले हम यहाँ पर कढ़ाई में चार से पाँच बड़े चम्मच तेल गरम करने के लिए रख देंगे। यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। लोहे के हमें बेनिफिट्स तो पता ही है, तो इसके लिए हम जो भी खाना बनाए लोहे के बर्तन में बनाकर खाना उसमें से जल्दी से निकाल लें। मान लीजिए 300 ग्राम यहाँ पर भिंडी को मैंने अच्छे से धो कर सूखा करके गोल गोल पीसेस कट कर लिए है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। यहाँ पर भिंडी को हम 70% तक इस तरह से सैलो फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हो। और देखिए एकदम परफेक्टली हमने भिंडी को सैलो फ्राई कर लिया है और इसे एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। वही तेल के अंदर मैंने यहाँ पर कुछ प्याज के टुकड़ों को भी ले लिया है। इसे भी थोड़ा सा हम सौते कर लेंगे ताकि इसका भी कच्चापन चला जाए। और वही कढ़ाई का तेल हमने थोड़ा सा निकाल लिया है। अब इसमें हमने ले लिया है एक कटोरी प्याज, साथ में सात से आठ कलियां लहसुन की और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। प्याज को हमने रफली कट किया है। इसे यहाँ पर हाई टू मीडियम फ्लेम पर सौते करेंगे। दो से तीन हरी इलायची भी ले लेंगे और साथ में यहाँ पर डेढ़ कटोरी टमाटर के टुकड़े भी ले लेंगे। जो कटोरी से हमने प्याज लिया है वही कटोरी से हमने यहाँ पर टमाटर के टुकड़े भी लिए हैं। और धीमी आंच पर अब इसे थोड़ा सा पकने के लिए छोड़ देंगे। अच्छे से पक जाने के बाद इसकी हमने अच्छी प्यूरी बना ली है। जो तेल में हमने भिंडी और प्याज को सैलो फ्राई किया था वही तेल में हमने ये ग्रेवी को अच्छे से कुक कर लेना है। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ले लेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। वन फोर टीस्पून के जितना हल्दी पाउडर भी ले लेंगे। तेल की मात्रा हमने कम ली है तो आप देख सकते हो फिर भी ये भाजी बहुत ही यम्मी बनती है। अब यहाँ पर मैंने डेढ़ ग्लास दूध ले लिया है। दूध की वजह से इसमें बहुत अच्छा रिचनेस आ जाएगा। यहाँ पर आप ग्रेवी कितनी गाढ़ी करना चाहते हो उस हिसाब से दूध की मात्रा कम ज़्यादा भी कर सकते हो। एक चम्मच मैंने गरम मसाला ले लिया है और एक चम्मच कसूरी मेथी ले ली है। यहाँ पर हमने जो भिंडी और प्याज को सेलो फ्राई किया था उसे भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अरे हाँ भाई, हम नमक नहीं भूले हैं, नमक लास्ट में लिया है क्योंकि हमने यहाँ पर ग्रेवी कम की या फिर ज़्यादा की ना तो नमक की मात्रा कम ज़्यादा हो जाएगी, इसके लिए नमक हमने लास्ट में लिया है। और इसे अच्छे से थोड़ा सा कुक कर लेंगे तो तैयार हो गई हमारी इंटरेस्टिंग भिंडी की अलग तरीके की सब्जी बिना तामझाम। फिर भी ये सब्जी बहुत ही यम्मी लगती है दोस्तों, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा और मुझे याद करिएगा।